किसी ने बहुत ही कमाल की बात बोली है, जब हम अपने लिए चुनते हैं तो श्रेष्ठ चुनते हैं, और जब भगवान हमारे लिए चुनते हैं तो सर्वश्रेष्ठ चुनते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं धीरज मल्होत्रा आज एक और कहानी आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ, और कहानी है गरीब परिवार की। उस गरीब परिवार में एक छोटा बच्चा रहता था और उसको बादाम बहुत पसंद थे। तो उसके पिताजी ने क्या सोचा, बच्चे को बादाम बहुत पसंद है तो baadam ka halwa बना लेते हैं। तो पिताजी दो कटोरी baadam ka halwa बना के ले आए और दोनों कटोरी बच्चे के सामने रखी। पर एक कटोरी के अंदर ऊपर दो बादाम पड़े हुए थे और दूसरी कटोरी के अंदर कोई बादाम नहीं थे। पिताजी ने बोला, बच्चे लो कटोरी उठाओ और हलवा खाओ। तो बच्चे ने सोचा कि बादाम घर में आना बड़ी बात है, क्योंकि परिवार गरीब था। तो बच्चे ने सोचा ठीक है, जो ऊपर दो बादाम दिख रहे हैं वही वाली कटोरी उठा लेता हूँ। तो बच्चे ने वो जिसके ऊपर कटोरी के ऊपर जो दो बादाम दिख रहे थे, बच्चे ने वो कटोरी उठा ली और हलवा खाने लगा। और पिताजी ने दूसरी कटोरी उठा ली जिसके अंदर कोई बादाम नहीं थे। जब हलवा खाया तो बच्चे को पता लगा कि पापा जी की कटोरी के अंदर भी बादाम थे, लेकिन ऊपर दिखाई नहीं दे रहे थे। लेकिन पापा की कटोरी में उसको चार बादाम नज़र आए। चार बादाम थे और बच्चे को बहुत गुस्सा आया। अंदर ही अंदर मन मसोकने लगा कि मेरी कटोरी पे तो दो ही बादाम और पापा की कटोरी में चार बादाम आ गए। तो बड़े मन में अजीब अजीब से उसके सवाल आने लगे कि मैंने वो कटोरी क्यों नहीं उठाई। वहीं पर ही पापा जी ने उसको क्या बात बोली, पापा जी समझ गए कि बच्चा कहीं ना कहीं इस चीज़ को लेकर पछता रहा है कि मैंने दूसरी कटोरी क्यों नहीं उठाई। तो वहीं पे ही पापा ने बच्चे को बोला, देखो बच्चे, अगर मन में हमेशा स्वार्थ की भावना रखोगे, अगर मन में हमेशा स्वार्थ की भावना रखोगे तो कभी भी आगे नहीं बढ़ पाओगे। और ज़िंदगी में ये भी सत्य है कि जो दिख रहा है वो हमेशा सच हो, ये ज़रूरी नहीं। तो पिताजी ने सबक सिखाने के लिए आज एक और काम किया। अगले ही दिन फिर से दो कटोरी हलवा बना के लेकर आए और अब की बार हलवे की कटोरी में सेम काम किया, वही दो बादाम थे और दूसरी कटोरी में कोई बादाम नहीं थे। और बच्चे ने जो है हलवे की कटोरी को सोचा कि अब की बार तो लगता है कि मैं अपने पुराने अनुभव से उसको ध्यान था कि भाई पिछली बार यही हुआ था कि वहाँ दो कटोरी में जो दो कटोरी थी जिसके अंदर बादाम पड़े हुए थे, अब की बार सोचा कि बिन बादाम वाली कटोरी उठाऊंगा और मुझे भी चार बादाम मिल जाएंगे। लेकिन मज़े की बात ये निकली कि अब की बार जब उसने हलवा खाया तो उस कटोरी के अंदर एक भी बादाम नहीं निकला। फिर से बच्चे को बहुत गुस्सा आया, सोचा अब की बार तो एक भी बादाम नहीं निकला।
और फिर गुस्सा आने लगा तो पिताजी ने बोला, देखो बेटे, अगर माना अच्छी बात है, पुरानी बातों से अनुभव हमें लेना चाहिए, लेकिन अगर हम पुरानी बातों को ही लेकर बैठ जाएंगे, पुराने अनुभव को ही लेकर बैठ जाएं, तो ये भी ज़रूरी नहीं है कि पुराने अनुभव हमेशा सही बैठे, क्योंकि जीवन हर दिन हर रोज़ हमें कुछ नया सिखाती है। तो पुराना अनुभव से सीखना अच्छी बात है, लेकिन जीवन में हर रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखना ज़रूरी है। तो यही चीज़ लेते हुए अब की बार फिर से तीसरे दिन फिर से पिताजी ने फिर से बनाया हलवा और फिर से दो कटोरी रखी। और दो कटोरी लेने के बाद अब एक कटोरी में दो बादाम थे और दूसरी कटोरी में कोई बादाम नहीं थे। तो लड़के ने सोचा, लड़के से बोला, बेटा उठा लो, आपकी मर्जी, जो भी कटोरी उठानी है आपको उठा लो। तो अब की बार लड़के ने ये बात बोली कि नहीं पापा, आप घर के मुखिया हो, आप बड़े हो, तो एक काम करो, आप ही अब की बार आप कटोरी उठाओ, मैं नहीं उठाऊंगा। आप घर में सबके बारे में सोचते हैं, सबके बारे में देखते हैं, आप घर के बड़े मुखिया हैं, आप ही कटोरी उठाएं, आप चुने कटोरी को। तो पापा जी ने वो कटोरी उठाई जिसमें दो बादाम थे, और अब की बार जो बच्चे को कौन सी कटोरी मिली जिसमें कोई भी बादाम नहीं थे। और बच्चे ने जब हलवा खाया तो देखा अब की बार कटोरी के अंदर हलवे में 8 बादाम निकले, 8 बादाम। बच्चा मुस्कुराने लगा, पिताजी भी मुस्कुराने लगे और पिताजी ने सीख दी बच्चे को, देखो बेटे, जब हम दूसरों के बारे में सोचना चालू करते हैं, जब हम दूसरों के बारे में सोचना चालू करते हैं तो सब अच्छा अच्छा होने लगता है। निस्वार्थ होकर हमें दूसरों के बारे में सोचना चाहिए। और जब हम दूसरों के बारे में सोचना चालू करते हैं तो प्रभु हमारे बारे में सोचना चालू करते हैं। तो इसीलिए हमें निस्वार्थ होकर फैसला लेने चाहिए, दूसरों के बारे में सोचना चाहिए। तो कहानी छोटी सी है, लेकिन हमें सीख मिलती है कि हमें कुछ बातों को प्रभु के ऊपर छोड़ना चाहिए, निस्वार्थ भाव से दूसरों के बारे में सेवा करनी चाहिए, दूसरों के बारे में सोचना चाहिए। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी स्टोरी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट स्टोरी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।